विधानसभा के बजट सत्र का आज आठवां दिन है। आज सदन में बता दें कि बजट पर चर्चा की जाएगी। सीएम योगी आदित्यनाथ करेंगे बजट पर चर्चा। यूपी विधानसभा अखिलेश यादव भी मौजूद रहेंगे आज और 11 बजे से शुरू होगी विधानसभा की कार्यवाही। तो आज सदन में बजट पर चर्चा की जाएगी। आपको बता दें कि 11 बजे से विधानसभा की कार्यवाही शुरू होगी। सीएम योगी आदित्यनाथ बजट पर चर्चा करेंगे। और ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता संजय हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय, आज सदन में कहा जा रहा है कि बजट पे चर्चा की जाएगी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चर्चा करेंगे आज।
बिल्कुल, बजट का आज का आठवां दिन है और ऐसे में आज जो, जो बजट लाया गया है उस बजट सत्र के दौरान जो बजट पेश किया गया था उस पर आज चर्चा होगी कि कितना बजट किस तरीके से आया है और किन किन मदों पर इस बजट को खर्च किया जाएगा, पिछले बजट का कितना धन जो है किन किन मदों पर खर्च किया गया है, किन किन विभागों पर खर्च किया खर्च किया गया। इस दौरान Samajwadi Party के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी वो भी वहाँ पर मौजूद रहेंगे, चूंकि नेता प्रतिपक्ष के तौर पर है। तो सदन में जब चर्चा होगी तो कहीं ना कहीं पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों के बीच में चर्चा के दौरान तीखी नोकझोंक भी देखी जा सकती है, क्योंकि जिस तरीके से बजट पर चर्चा होगी तो पिछला बजट कितना खर्च नहीं हुआ है उस पर भी कहीं ना कहीं विपक्ष सवाल उठाएगा और सत्ता पक्ष अपना जवाब देगा। तो एक बार कहा जा सकता है कि सदन में हंगामा भी देखने को मिलेगा, क्योंकि लगातार सदन चल रहा है और चाहे विपक्ष की बात करें या सत्ता पक्ष की बात करें, दोनों ही अपनी अपनी बातों को रख रहे हैं। तो ऐसे में ये देखा जाएगा कि बजट में जब चर्चा की जाएगी तो उस दौरान नेता प्रतिपक्ष भी अपना पक्ष रखेंगे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं सदन में हंगामा या चर्चा तेज होती हुई दिख जा सकती है। जी नंदिनी,
जी बिल्कुल संजय, बिल्कुल आज हंगामेदार सदन रह सकता है, क्योंकि देखिए कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बजट पर चर्चा करेंगे, वही नेता प्रतिपक्ष जैसा कि आपने बताया अखिलेश यादव भी मौजूद रहेंगे। तो विपक्ष की तरफ से कौन कौन से और मुद्दे उठाए जा सकते हैं आज?
लगातार जिस तरीके से बेरोजगारी का बात करें, किसानों की बात करें, किसानों के गन्ना भुगतान के मुद्दे की बात करें, क्योंकि जो पैसा बढ़ाया गया था गन्ना किसानों का वो नाकाफी है, ऐसा प्रतिपक्ष नेता प्रतिपक्ष की ओर से कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था की बात करें और जिस तरीके से बरेली में घटना हुई है और हल्द्वानी में घटना हुई है, ये कहीं ना कहीं आपसी भाईचारा खराब हो रहा है, ये मुद्दा भी आज सदन में चर्चा के दौरान देखने को मिल सकता है कि कहीं ना कहीं नेता प्रतिपक्ष के द्वारा इस मुद्दे को भी उठाया जाए कि कानून व्यवस्था भाईचारा जिस तरीके से खराब हो रहा है उस मुद्दे मुद्दे पर भी कहीं ना कहीं गहन तीखी टिप्पणियां देखने को मिल सकती हैं। तो तमाम ऐसे मुद्दे हैं, चूंकि सदन में लोकसभा चुनाव के पहले पहले का ये अंतिम बजट है, तो ऐसे में सरकार हर वर्ग को साधने का प्रयास बजट के जरिए करने का कहीं कहीं प्रयास किया है, लेकिन उस पर कितनी कमियां हैं, उस पर कितनी खामियां हैं, उस पर भी चर्चा करने को देखने को मिल सकती है और जिसपे नेता प्रतिपक्ष कहीं ना कहीं तेज तीखी टिप्पणी भी करते हुए नजर आएंगे।
जी, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी नंदिनी।